हलो फ्रेंट, मैं सत्यनायन आप सभी का अपनी नई वीडियो में स्वादत करता हूँ फ्रेंट आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंप्लांट मॉक अप के बारे में इंप्लांट मॉक अप को हमें किस तरीके से बनाना चाहिए और इसके फाइदे क्या है तो फ्रेंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दो और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि मैं इस चैनल पे टेंटर लैब से रिलेकर वीडियो बनाता रहता हूं तो फ्रेंड हम वीडियो को आगे बराते हैं और चलते हैं अपने मॉडल्स के उपर फ्रेंड ये हमारा इंप्लांट का मॉडल है जिसमें 6 इंप्लांट डले हुए हैं और ये मॉल्टी यूनिट का केश है जिसमें कि मैंने 14 इंप्लांट का मॉकप बनाया है 3D प्रिंटर के सारे इसको मैंने 3D प्रिंटर से प्रिंट किया है और जो मैंने डिजाइन किया है वह एक्जो कैट के ऊपर डिजाइन किया हुआ है तो फ्रेंड मौकब बनाने से जो हमारा सबसे बड़ा फायदा है कि इतना बड़ा ब्रिज अब देख सकते हैं कि इसकी फिटिंग से लेके सारी चीजे हमें पता चल रही है इतना बड़ा ब्रिज अगर हम डिरेक्ट बनाते हैं या फिर वो डियेमेलेस बनाए या इनका कोई इसू आया या फिर पेशेन को साइज और से पसंद नहीं आया तो हमारा सारा का सारी काम बेस्ट हो जाएगा सारी मैनत बेस्ट हो जाएगी तो मैं क्या करता हूं कि हमेशा जब भी मेरे पास इस तरीके का कोई बड़ा केस होता है तो उसके लिए मैं एक मौकप मकप दो करता हूं मौकप डिजाइन करके उसको मैं डॉक्टर के पास भेज़ देता हूं डॉक्तर उसमें इसकी फिटिंग बायट और स्ञारी चीज़ करिए चीजय चेक करकेश से पेशेंट से चेक करवाके अप्रूव कर देते हैं तो इसी सेंव फाइल को मैं स्रीं करके और एक्जोकेट के अंदर यह ओप्शन होता है स्रींग करके सेम फाइल को मैं कूपिन में कनवर्ट कर लेता हूँ और फिर आगे का काम प्रोसीड कर लेता हूँ तो इसके लिए मैंने क्या किया है सबसे पहले गॉक्टर ने मुझे इसका इंप्रेशन दिया था इसका जिंग वेरिपाई कर लिया जिंग वेरिपाई करने के बाद जेयर हुआ जेयर को मैंने आर्टिकुलेट कर लिया और आर्टिकुलेट करने के बाद फिर इसको मैंने एक्जोकेट पे डिजाइन किया है आप देख सकते हूँ आप एक सीज़ कह सकते हो कि छोटे आर्टिकुलेटर के क्यूं है तो Friend Exocad में 3PIN आर्टिकुलेटर के साथ स्कैन करना बड़ा मुस्किल हो जाता है तो मैं सरिफ अक्लूزन परपस के स्कैन के लिए छोटे आर्टिकुलेटर का यूज़ करता हूँ और उसके बाद जब मेरा काम कम्प्लीट हो जाता है scan design का और trial होके आगा है अगर नई byte के साथ तो फिर हम इसको three point articulator पे shift करके बागी का जो काम है वो करेंगे तो इसका हमने ये drums लगा दिया है इसका जो सबसे बड़ा फाइदा है कि हमारा जो waste is है जो repetition के chances हैं अगर हमसे कोई गलती हुई है चाहे वो design करने में या फिर byte के time में articulate के time में गलतियां कहीं भी हो सकती है तो हम repetition से बच जाते हैं हमारा जो खर्चा है वो कम होता है हमारा नुकसान कम होता है तो आप इसका देख सकते हो कि इसकी जो fitting है कितनी अच्छी fitting आई है यह gums मैंने इसका लगा दिया आप देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से यह proper adapt है तो इससे हमारे सारी चीजों का पता चल जाएगा overall occlusion, gums का gap, pontic, safe, सारी चीजों का हमें पता चल जाएगा इसके मैं इसका सबसे पहले आपको screw भी लगा के दिखाता हूँ screw कितने पिल्कुल passive तरीके से fit होता है तो friend अगर आप इसका designing का वीडियो देखना चाहते हो तो आप comment में comment box में comment करो तो मैं इसके designing का भी वीडियो बना के डाल दूँगा YouTube के उपर friend एक चीज और अगर हमारा काम करने का तरीका सही है तो हमें कम महनत में हम ज्यादा अच्छा result डॉक्टर को provide करा सकते हैं जिससे की patient को भी अपने prosthetic time से अच्छे तरीके से बिना किसी परहसानी के मिल जाएगा और डॉक्टर को भी लगेगा कि हमें काम थोड़ा बहुत काम तो आता ही है अगर friend आपके पास इससे कुछ अच्छी technique है तो आप वो भी मुझे comment करके बताना है तो यह मैंने इसके सारे screw tight कर दिये हैं और आप देख सकते हो इसका occlusion भी कितना बहतरीन है उपर का hybrid बना हुआ है और नीचे का हम TFM में proceed करेंगे DMLS के through तो friend अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर दे और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर ले मिलते हैं किसी नई वीडियो में thank you friend